हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका अपने चैनल Recipe Recipe में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए अरबी और चने दाल की बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब sabji ki recipe लाई हूँ। मैंने जिस तरीके से इस सब्जी को बनाया है उससे ये सब्जी बहुत चटपटी और टेस्टी बनी है। फ्रेंड्स, आप सब एक बार मेरे तरीके से चने दाल और अरबी की इस recipe को बनाकर देखिए, बड़े तो क्या बच्चे भी इस सब्जी को मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, recipe की शुरुआत करते हैं। अरबी और चने दाल की सब्जी बनाने के लिए पहला मेन इंग्रेडिएंट है अरबी। मैंने 250 ग्राम अरबी लिया है, इसे हम छीलकर काट लेंगे। दूसरा मेन इंग्रेडिएंट है चने की दाल। मैंने आधा कप chana dal लिया है जो कि ग्राम में 100 ग्राम है। इसे हम रात भर के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे। मैंने पहले से ही आधा कप चने दाल को रात भर भिगोने के लिए रख दिया था। फ्रेंड्स, चूँकि chana dal देर से पकता है इसलिए इसे रात भर के लिए ज़रूर भिगोएं। दाल को हम अच्छे से धो लेंगे। अरबी को छीलने से पहले मैं हाथ में हल्का सा मस्टर्ड ऑयल लगा लेती हूँ। इससे हाथ में अरबी की वजह से खुजली नहीं होगी। इसके छिलके को चम्मच से बड़ी आसानी से निकाला जा सकता है, इसलिए इसे चाकू से नहीं छीलें। चाकू से हम अरबी के दोनों सिरे को काट देंगे। इसमें कहीं दाग हो तो उसे भी काट कर हटा देंगे। मैं इस तरीके से सारे अरबी को छील लेती हूँ। मैंने सारे अरबी को छील लिया है। अब हम इसे इस तरीके से काट लेंगे। इसे न तो बहुत पतला काटना है न बहुत ज़्यादा मोटा। जो अरबी ज़्यादा मोटी हो उसे बीचों बीच काट कर इस तरीके से हम इसके पीसेज करेंगे। फ्रेंड्स, आप अरबी को किसी भी तरीके से काट सकते हैं। मैंने सारी अरबी को काट कर धो लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। कढ़ाई में हम 2 टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल को गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म हो जाने पर हम इसमें अरबी डालकर फ्राई करेंगे। इस समय गैस की फ्लेम हाई रहेगी। फ्रेंड्स, आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल की जगह किसी और ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल में सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अरबी को हम 3 से 4 मिनट तक फ्राई करेंगे। फ्राइड अरबी से सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। इसे बीच-बीच में चलाते भी रहना है, लगातार चलाते रहने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, अरबी फ्राई हो चुका है। इसे अब हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। इसे और ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। अरबी फ्राई हो चुका है। अब हम सब्जी की ग्रेवी बनाएंगे। ग्रेवी बनाने के लिए हमें जो मसाले चाहिए उसमें पीली सरसों 1 टीस्पून, पीली सरसों की जगह काली सरसों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। साबुत जीरा 1 टीस्पून, तेज़पत्ता 2, खड़ी लाल मिर्च 2, दो बड़े प्याज को मैंने काट कर लिया है जो कि कप से 1 कप है। 2 बड़े टमाटर को मैंने काट कर लिया है जो कि कप से 1 कप है। मेज़रमेंट के लिए मैंने 200 एम एल के कप का इस्तेमाल किया है। टमाटर से सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, काली मिर्च पाउडर 1/4 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून, लहसुन का paste 1 plus half table spoon, साथ में अदरक का पेस्ट है 1 टीस्पून, नमक स्वाद अनुसार मैंने 2 टीस्पून लिया है, मस्टर्ड ऑयल 3 टेबल स्पून। ये chana dal है जिसे कि मैंने रात भर भिगो कर रखा था। फ्रेंड्स, आप चाहें तो सब्जी में 1/4 टीस्पून हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस कढ़ाई में मैंने अरबी को फ्राई किया था उसी में मैं मसाले भी फ्राई कर रही हूँ। फ्रेंड्स, सब्जी बनाने के लिए अभी से मैं जो प्रोसेस कर रही हूँ उसे आप कुकर में भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें फाइनली कुकर में ही सब्जी को सेट करना है।
हम कढ़ाई में तेल को गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर हम इसमें जीरा और सरसों डाल देंगे। जीरा और सरसों के तड़कने के बाद हम इसमें खड़ी लाल मिर्च और तेज़पत्ता डाल देंगे। अब हम इसमें कटे प्याज डालकर भूनेंगे। इस समय गैस की फ्लेम हाई रहेगी। लगभग एक मिनट के बाद हम इसमें दाल को डालेंगे। प्याज के हल्का गुलाबी होने तक हमें दाल और प्याज को भूनना है। थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे चलाते भी रहेंगे ताकि प्याज और दाल जले नहीं। फ्रेंड्स, दाल को ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। ज़्यादा भूनने से दाल हार्ड हो जाएगा, जो कि कुकर में भी आसानी से नहीं गलेगा। प्याज हल्का सा गुलाबी हो चुका है। अब हम इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डालकर लो फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट तक के लिए भूनेंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहना है। लहसुन भुन चुका है। अब हम इसमें कटे टमाटर डालकर टमाटर को नरम होने तक पकाएंगे। इस समय गैस की फ्लेम हाई है। इसे हमें बीच बीच में चलाते भी रहना है ताकि ये जले नहीं। एक मिनट हो चुके हैं, टमाटर नरम हो गया है। अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा, हल्दी, काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। साथ ही इसमें नमक भी डाल देंगे। इसमें लगभग आधा कप पानी डालकर मसाले को पकाएंगे। गैस की फ्लेम इस समय मीडियम रहेगी। मसाले को तेल छोड़ने तक पकाना है। मसाले भुन चुके हैं। अब हम इसमें फ्राइड अरबी डालकर लो फ्लेम पर आधा मिनट के लिए इसे भूनेंगे। चूँकि चना दाल कढ़ाई में आसानी से गलता नहीं है, इसलिए अब मैं सब्जी को कुकर में डालकर पकाऊंगी। फ्राइड सब्जी को मैं जल्दी से कुकर में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें लगे मसाले को पानी में मिक्स कर लेंगे। इस पानी को हम कुकर में डाल देंगे। मैं सब्जी में टोटल आधा लीटर पानी डाल रही हूँ। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी टाइम हम सब्जी में गरम मसाला डालकर मिक्स कर देंगे। कुकर की लीड लगाकर हम सब्जी को दो से तीन सीटी आने तक पकाएंगे। वैसे अरबी को पकाने के लिए एक सीटी काफ़ी है, लेकिन इसमें चना दाल भी है और चना दाल को पकने में टाइम लगता है, इसलिए हम कुकर में दो से तीन सीटी आने तक सब्जी को पकाएंगे। कुकर में दो सीटी लग चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसके प्रेशर को हम अपने आप रिलीज होने देंगे ताकि चना दाल कच्चा नहीं रहे। कुकर का प्रेशर रिलीज हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, सब्जी बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डालकर इसे मिलाएंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, अरबी और चने दाल की लाजवाब सब्जी बनकर तैयार है। इसे आप रोटी, पूरी, चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सब भी इस सब्जी को ज़रूर बनाकर देखिए और मुझे कमेंट में बताइए कैसी बनी अरबी और चने दाल की ये सब्जी।
फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की ये recipe? अगर आपको मेरी आज की ये recipe पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।